हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टो यूडी सी आरे अब जिस मैच की हम बात करने वाले हैं वो है अफगानिस्तान वर्सिस पाकिस्तान सेकंड टी-20 इंटरनेशनल जो की खेला जाएगा शारजा क्रिकेट ग्राउंड पर पहला टी-20 इंटरनेशनल हमने देखा अफगानिस्तान ने जीता और मैंने आपको वीडियो में बोला भी था कि मेरे को लगता है कि अफगानिस्तान इसमें अच्छा करने वाला है और जो मेरी वीडियो टीम थी वो अकॉर्डिंग टू अफगानिस्तान फेवरेबल ही थी ठीक है तो आप जैसा कि देख सकते हैं कि पाकिस्तान का जो top order था वो बहुत ही ज्यादा inexperience था अगर मुहमद हारिस को छोड़ दें तो बाकी top 4 में किसी को भी खास experience नहीं था और बात करें अफगानिस्तान के bowlers की तो वो highly experienced थे जिन्होंने bowling कराई ये T20 International, ODI सब खेलते हैं तो उस चीज़ का फायदा उठाया और पाकिस्तान का top order crumble किया शार्जा cricket ground का ऐसा है कि थोड़ा सा advantage रहता भी है इस ground पे जो team first bowling करती है आई एक बार देख लेते हैं pitch की conditions क्या रही पहले match में और इस match में क्या रहने वाली है ठीक है तो शार्जा cricket ground की अगर हम बात करें तो दोस्तों traditionally इसने spinners को support किया है ठीक है और second innings में थोड़ा सा betting better हो जाती है जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी screen पर balanced है overall बट spinners को suit करती है ज्यादा ठीक है न और top players की अगर यहाँ बात की जाए तो आप देख सकते है रहमत उल्ला गुर्बाज 5 matches में almost 35 run per match का average है strike rate भी काफी शानदार है ठीक है दैन इब्राहिम जादरान भी 4 matches खेल चुके है और 32 runs per match का average है अच्छा दूसरी चीज़ यह है दोस्तों क्योंकि अफगानिस्तान अपने country में matches नहीं खेल रहा है तो शार्जा ही उनका home ground हो गया है ठीक है तो अगर किसी भी country का tour of Afghanistan होता है तो वो शार्जा में ही खेला जाता है इसलिए यहां का जो कह सकते हैं conditions हैं उससे काफी favorable हो चुके हैं अफगानिस्तानी players और ज्यादा अच्छे से conditions का use कर पाते हैं ठीक है ना तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा आप देख सक पर match का average है ठीक है राशित खान का भी almost high है नवाज ने अच्छा किया है पाकिस्तान की तरफ से पर उन्हें start नहीं मिला इस match में maybe start मिल सकता है फारूकी ने भी अच्छा किया है ठीक है average first inning score आप देख सकते हैं डेर सो का है तो कोई बहुत high तो नहीं है ठीक है ना और generally जो भी toss जीता है वो bowl first करना ही पसंद करता है target को chase करना थोड़ा easy रहता है और आप देख सकते हैं team bowling first wins 80% matches तो सारे stats यहीं बता रहे हैं कि second innings में batting थोड़ा सा better हो जाती है और first innings में spinners को काफी help मिलती है ठीक है तो इस नजरिये से toss काफी important हो जाता है इस match का ठीक है तो आई सीधे चलते हैं team बनाने एक बार lineups देख लेते हैं क्या क्या lineups रहेंगी आज के match में डोनों teams की I don't think Afghanistan की lineup में कोई change होने वाला है but maybe Pakistan कुछ changes करे after such a horrific performance in the first T20 international आजम खान भी नहीं चल पाए शफीक भी 0 पे out हुए ठीक है तो जैसा कि आप देख सकते हैं अब changes क्या हो सकते ह देखिए शफीक की जगा शानमसूद आ सकते हैं या फिर तैयब ताहिर की जगे शानमसूद आ सकते हैं ये change हो सकता है bowling में I don't think as such कोई change करने की जरूवत है because mostly इनका batting failure था पहले T20 international में तो bowling I don't think कुछ खास changes होने वाले हैं batting में ही changes हो सकते हैं अगर होंगे तो ठीक है त तो अगर line up यही रहता है तो कौन से player important रहेंगे पाकिस्तान की team में ठीक है तो जो players important रहने वाले हैं पाकिस्तान की team में वो कौन से होंगे तो पहले decide कर लेते हैं कि Toss कौन जीतेगा ठीक है तो एक team हम बनाएंगे जिसमें पाकिस्तान Toss जीत के पहले fielding करेगा और दूसर टीम हम बनाएंगे जिसमें अफगानिस्तान टॉस जीतके पहले बॉलिंग करेगा ठीक है तो सपोस्ट पाकिस्तान टॉस जीतता है और बॉलिंग करता है देन क्या टीम रहेगी हमारी आईए एक बार देख लेते हैं तो क्रियेट टीम में जाते हैं एक बार फिल्टर लगा लेते हैं पाकिस्तान का ठीक है तो अगर पाकिस्तान पहले बोलिंग कर रही है देन मुहमाद हारिस को फेवरेवल कंडिशन्स मिलने वाली है बैटिंग के लिए ठीक है क्योंकि ये ओपन करेंगे विद सैम आयूब ठीक है देन आजम खान आपको दिख रहे हैं I think इनको भी पिक करना चाहिए हमें विकॉज नमबर चार पर बैटिंग करने आएंगे ये ठीक है सॉरी नमबर पांच पर आएंगे में भी हो सकता है इस मैच में इने उपर भेजा जाए ठीक है देख लेंगे जैसा भी होगा अभी के लिए मैं आजम खान को पिक कर रहा हूँ अपनी टीम में विकट कीपिंग भी करेंगे तो फिर कैचिंग स्टंपिंग से भी पॉइंट्स आपको दे सकते हैं तो आई थिंक इने पिक करना चाहिए एक अच्छे खासे गेम चेंजर साबित हो सकते हैं ये ठीक है ताहिर और शफीक पे मुझे अभी उतना भरोसा नहीं है and I am not sure इन में से कौन स्टार्ट करेगा ठीक है तो अभी के लिए मैं इन तीन को पिक कर रहा हूँ बाकी लैनप साने के बाद देखते हैं ताहिर शफीक में से कौन स्टार्ट करता है या फिर शान मसूद सेक्षन में पाकिस्तान पहले बोलिंग कर रहा है तो इमाद वसीम शादाब खान और अगर नवास स्टार्ट करेंगे तो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट रहेंगे ठीक है नवास का हमने रिकॉर्ड भी देखा है काफी अच्छा है इस ग्राउंड पे तो अगर नवास स लेखिए एसान उल्ला को बिल्कुल भी ड्रॉप मत करिएगा ठीक है क्योंकि डेथ ने बॉलिंग कराएंगे विकिट टेकर है तो काफी इंपोर्टेंट रहेंगे अब अगर आपको फुल फलेजड पाकिस्तान की फेवर में टीम मनानी है तो आप नसीम शादा को पिक कर स अब बात कर लेते हैं अफगानिस्तान के प्लेयर्स की ठीक है तो अफगानिस्तान करेगा सेकंड बोलिंग ठीक है यानि फर्स्ट बैटिंग में देखिए रहमत उनला गुरुबास का जो रिकॉर्ड है इस ग्राउंड पर वह बहुत ही शानदार है ठीक है बिल्कुल भी जो की काफी important position होती है ठीक है और अच्छा भी खेल कर गए नेक्स्ट इबराहिम जादरान भी important होंगे ठीक है बट इबराहिम जादरान को में भी drop किया जा सकता है ठीक है तो वन डाउन कौन आएगा पहले देखते हैं अगर गुलबदी ना एंगे वन डाउन तो उनके बा आते हैं all rounders में all rounders में नभी ने अच्छा किया last match में तो इनको pick करेंगे ठीक है उमर्जाई देखिए विकेट टेकर है ठीक है बट वही वाली बात है कि अगर अफगानिस्तान second bowling करेगा तो we are not sure कि कितना अच्छा कर सकते हैं ये ठीक है तो मैं अभी के लिए राशित खान को pick कर रहा हूं और दोस्तों इब्राहिम जादरान या फिर नजीब उल्ला में से किसी एक को हमें drop करना पड़ेगा ठीक है ना तो वह कौन होगा अगर हम ऐसे platform पे खेल रहे हैं जहां पर तीन बैट्समन और तीन बॉलर लेना जरूरी है तो वहां पर या तो आपको नभी को drop करना पड़ेगा या फिर आपको आजम खान को drop करना पड़ेगा ठीक है मैं अभी के लिए नभी को drop करूंगा बिकाउस अगर second inning में bowling आती है तो I don't think नभी उतना बेटर कर पाएंगे ठीक है और मैं pick कर लूँँगा फारूकी या नभी नुल हक में से किसी एक को अभी के लिए मैं फारूकी को pick कर रहा हूँ ठीक है तो मेरी टीम कुछ इस तरीके से है अगर पाकिस्तान पहले bowling करता है तो ठीक है ना अब आती है captain wise captaincy की बात तो captaincy अगर है पाकिस्तान की first bowling तो captain में बनाऊंगा इमाद वसी इसको ठीक है ना तो कुछ इस तरीके से रहेगी मेरी टीम इसको सेफ कर लेते हैं अब एक टीम मना लेते हैं जिसमें अफगानिस्तान पहले bowling करेगा तो अगर अफगानिस्तान पहले bowling करता है तो ओपनिंग कौन करेगा मोहमद हारिस एंड सैम आयूब ठीक है दोनों ही इसमाद वसीम शादाव खान को आप डॉप नहीं कर सकते हैं 100 परसेंट पिक होने चाहिए आपकी टीम में अब बात करेंगे हम अफगानिस्तान की अफगानिस्तान के कौन से कौन से बोलर्स जरूरी है देखिए मुजीब जरूरी है राशिद जरूरी है और नभी जरूरी सिंपनर्स तो बहुत जरूरी है अगर आफगानिसतान पहले बोलिंग करता है तो डेथ में कौन बोलिंग करा येगा फारू का इंडम कंडी कि भी इंपॉर्टन जरूरी है और आप ऐसे प्यर रहें है जहाँ पर आपको तीन बैक्स्मन लेना जरूरी है देzeug में ब्या flesh इ उस case में आपको एक risk लेना पड़ेगा ठीक है आपको हारिस को drop करना पड़ेगा ठीक है और pick करना पड़ेगा एक batsman वो batsman कौन होगा वो होगा इबराहिम जादरान ठीक है तो कुछ इस तरीके की team बनेगी अगर अफगानिस्तान first bowling करता है तो ठीक है न अब captain wise captain की बात की जा ठीक है और wise captain बनाऊंगा मैं रह्मतुल्ला गुर्बास को ठीक है तोड़ा सा risk के आइने बनाने में आपको अगर risk लग रहा है तो आप wise captain इमाद वसीम या शादाब खान को भी बना सकते हैं या फिर in fact आप नभी को भी बना सकते हैं ठीक है ना मैं अभी के लिए रह्मतु changes कर सकता है तो उसके बारे में आपको update कहा मिलेगी आपको update मिलेगी हमारे telegram channel पे अब telegram channel से आप कैसे जुड़ेंगे आपको किसी भी video के description में जाना है bell icon के just उपर आपको more दिखाई देगा उसे press करना है नीचे आपको दिखाई देगा join our official telegram channel वहाँ पे more को press करें आपको link दिख जाएगा उस link के तुरू आप हमारे telegram channel से directly जुड़ जाएंगे सारी final updates prime team जो कि हम free of cost देते हैं आपको वहीं पर मिलेगी ठीक है तो telegram से जुलना बहुत बहुत ज़ादा जरूर है specially क्योंकि अब IPL भी आने वाला है ठीक है और दूसरी चीज़ दोस्तों सबसे important कि अगर आपने हमारा अभी तक channel subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले वो करें उसे करने के लिए आपको क्या करना है bell icon के just बराबर में exactly यहाँ पर आपको subscribe लिखा हुआ दिखाई देगा उसे press करें and then bell icon में जाके notifications को all कर दें इससे होगा ये कि सारे videos की notifications आपको फॉरन मिल जाएग जैसे ही हमारा video upload होता है ठीक है और उस video को आप पूरा देख सकते हैं समझ सकते हैं सारी information आपको दी जाएगी और आप एक अच्छी और balance team तयार कर सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों अगले video में जैहिंद